बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, I am Raheela. आज का हमारा टॉपिक है some important free Chrome extensions for Amazon wholesale model. आज की इस वीडियो में डिस्कस करूंगी कुछ free Chrome extension जो कि Amazon Wholesale Model में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। हमारे पास है SellerSprite extension. SellerSprite extension second number पे हमारे पास है DS quick view Amazon. Third number पे हमारे पास है count stock OS addon. Fourth number पे हमारे पास है scan unlimited Chrome extension. Fifth number पे हमारे पास है Helium 10। DS Amazon quick view and seller SellerSprite extension, जो दोनों एक्सटेंशन हमें फ्रंट पे ही प्रोडक्ट की डिटेल्स के बारे में बता देती हैं। थर्ड पे जो हमारे पास है Count Stock OS Addon, जो स्टॉक के बारे में बताती है, टोटल स्टॉक कितना है उस प्रोडक्ट का, fba स्टॉक कितना है, एफबीएम स्टॉक कितना है, amazon के पास कितना स्टॉक है अगर amazon इस प्रोडक्ट को सेल आउट कर रहा है, सेलर्स के बारे में बताती है एक्सटेंशन। और फोर्थ हमारे पास है Scan Unlimited Chrome Extension. ये एक्सटेंशन हमें ब्रांड के बारे में बताती है कि ये ब्रांड लीगल है या नहीं लीगल, क्या हम इस ब्रांड से काम कर सकते हैं, क्या ये ब्रांड ठीक है या नहीं ठीक। फिफ्थ नंबर पे हमारे पास है Helium 10 की एक्सटेंशन। ये प्रोडक्ट डिटेल्स के साथ हमें मंथली सेल्स भी बताती है प्रोडक्ट की। अब मैं आपको बताऊंगी ये क्या, कौन सी एक्सटेंशन कौन सा काम करती है। मैंने न्यू टैब ओपन किया, amazon.com सर्च करेंगे, इधर कोई भी कीवर्ड हम एंटर कर लेंगे। जैसे कि मैंने प्लास्टिक बॉटल्स एंटर करूंगी। मैंने प्लास्टिक बॉटल्स एंटर जब किया तो हमारे पास बहुत सारी प्रोडक्ट शो हो जाएंगी इस पेज पे। ये देखिए, आप देख सकते हैं। अब मैं बताऊंगी ये एक्सटेंशन कौन सी एक्सटेंशन किस काम आ रही है इस पेज पे। सबसे पहले थी हमारे पास SellerSprite Chrome Extension. जैसे कि मैंने ये प्रोडक्ट ओपन की है, मेरे पास ये साइन शो हो रहा है, मैंने पहले से ऐड की हुई है क्रोम में। पहले मैं बताऊंगी कौन सी एक्सटेंशन कौन से काम आ रही है, देन मैं आपको ऐड करके भी दिखाऊंगी कैसे आप क्रोम में ऐड कर सकते हैं। ये साइन हमारे पास होता है, सिंबल होता है। अगर आप देखिए, जैसे मैंने प्लास्टिक बॉटल्स सर्च किया तो हमारे पास एक पेज आ गया। अब आप देख सकते हैं ये हमारे पास प्रोडक्ट के नीचे ही, बिल्कुल नीचे एक बॉक्स शो हो रहा है जिसमें हमारे पास एसिन आ रहा है, ब्रांड आ रहा है, सेलर कौन सा है, फुलफिलमेंट मेथड कौन सा है, सेलर्स कितने हैं, बीएसआर कितने हैं, कैटेगरी क्या है, वे, डायमेंशन, ये सब कुछ हमें ये एक्सटेंशन बता रही थी SellerSprite। दूसरी एक्सटेंशन थी हमारे पास DS Amazon Quick View। जैसे कि मैंने इस प्रोडक्ट पे अपना कर्सर, कर्सर रखा, रखा है तो हमारे पास प्रोडक्ट की डिटेल्स आ गई है। जैसे ही आप इस इमेज पे कर्सर रखेंगे तो ये हमारे पास प्रोडक्ट की डिटेल्स आ जाती है। ये कौन बताती है हमें एक्सटेंशन, कौन सी एक्सटेंशन बता रही है? DS Amazon Quick View बता रही होती है। थर्ड एक्सटेंशन हमारे पास थी Count Stock. जैसे कि मैं कोई भी प्रोडक्ट न्यू टैब में ओपन करती हूँ, कोई सा भी कर लेते हैं हम, इसमें हमारे पास इस प्रोडक्ट को हम न्यू टैब में ओपन करते हैं। देखिए हम मैंने इस कर्सर, अपने कर्सर को इस पे रखा तो हमारे पास प्रोडक्ट डिटेल्स आ गई। ये DS Quick View बता रही है हमें, जस्ट कस्ट इमेज के ऊपर, तो DS Quick View हमें, हमें प्रोडक्ट की डिटेल्स हमें बता देगी। इसी पेज पे हमें न्यू टैब में जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जो बॉक्स होता है प्रोडक्ट के वो हमें SellerSprite extension बता रही है। जैसे हमारे पास एसिन, ब्रांड, सेलर, ये सब कुछ SellerSprite हमें बताती है। जैसे कि हमारा न्यू टैब में ओपन हो गया। थर्ड एक्सटेंशन थी Count Stock, जो कि हमें स्टॉक के बारे में बताती है एक्सटेंशन। मैं इस, इस एक्सटेंशन रन करूंगी। इस एक्सटेंशन को मैंने रन किया इस पेज पे, सॉरी ये देखिए मैंने रन किया इस एक्सटेंशन को, तो ये मैं स्टॉक के बारे में बता दी कि टोटल स्टॉक कितना है इस प्रोडक्ट का, fba स्टॉक कितना है, टोटल स्टॉक कितना है इस प्रोडक्ट का, fba स्टॉक कितना है, एफबीएम स्टॉक कितना है, amazon का स्टॉक कितना है। देखिए हमें बता रही है सिक्स सेलर्स है, ऑफर काउंटेड मींस सेलर्स है। सेलर्स हमारे पास कौन कौन से, उनके नेम हमें बता रही है, उनके पास कितनी क्वांटिटी है, मीन्स स्टॉक है, इन सेलर्स ने क्या क्या प्राइस रखी हुई है, कौन सा सेलर fba का है, कौन सा सेलर amazon और कौन सा एफबीएम, ये सब कुछ हमें Count Stock ही बता रही होती है। कंडीशंस मीन्स कि ये यूज्ड है या न्यू है, ये सारी यूज्ड है। और डिलीवरी मतलब कि अगर आप इस प्रोडक्ट को आज ऑर्डर करते हैं तो आपको डोर स्टेप पे किस दिन आएगी, जब प्रोडक्ट पहुंच जाएगा, जो नाइन जनवरी नाइन, नाइन को पहुंच जाएगा आपका प्रोडक्ट, अगर आप इस प्रोडक्ट को आज ऑर्डर करते हैं। ये Count Stock हमें बताती है। फोर्थ नंबर पे हमारे पास थी Scan Unlimited एक्सटेंशन। जैसे ही आपने देखा होगा जो टाइटल है बिल्कुल इसके नीचे, इस टाइटल के बिल्कुल नीचे ब्रांड का नेम है। ब्रांड के आगे बिल्कुल छोटा सा साइन शो हो रहा है, इंटेरोगेशन का साइन। अगर इधर इंटेरोगेशन का साइन ग्रीन कलर में शो हो रहा है, इसका मतलब है ये ब्रांड लीगल है, हम ये ब्रांड ठीक है, हम इसके साथ काम कर सकते हैं। लेकिन अगर ये ग्रीन कलर के इंटेरोगेशन साइन की बजाय इधर एक्सक्लेमेटरी मार्क शो होता है येलो कलर का, इसका मतलब ये ब्रांड लीगल लीगल नहीं है, या फिर आईपी कंप्लेन कर सकती है कभी भी। ये ब्रांड जो आईपी कंप्लेन कभी भी कर सकता है।
तो हम इस एक्सटेंशन से ब्रांड के बारे में मालूम करते हैं। देखिए मेरे पास पहले से ही ऐड है Scan Unlimited. Third fifth number पे हमारे पास थी एक्सटेंशन Helium 10, जो कि हमें प्रोडक्ट डिटेल्स के साथ, जैसे कि प्रोडक्ट डिटेल्स फ्रंट पे भी शो हो रही है, जो Helium 10 बता रही है। Listing health score, health score, thirty days sales क्या है, FBA fee, variations count and बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट डिटेल्स के साथ हमें मंथली सेल्स बताती है। जैसे कि मैंने पहले से ऐड किया हुआ है, मैंने इसको रन करूंगी इस पेज पे, एक्सरे पे क्लिक करूंगी। बस कुछ सेकंड लगते हैं लोडिंग होने में इन एक्सटेंशंस को। जैसे टू बाई टू का मतलब है इसमें टू वेरिएशंस हैं हमारे पास। देखिए बी एस आर बता रही है हमें, एक्सटेंशन रिव्यूज क्या है, brand, ASIN, price, sales, sales graph, revenue, B S R, ये सब कुछ हमें एक्सटेंशन Helium 10 की एक्सटेंशन बता रही है। बाय बॉक्स किसके पास है, कैटेगरी कौन सी है, साइज क्या है, वेट क्या है, क्रिएशन डेट क्या है, ये सब कुछ हमें Helium 10 की एक्सटेंशन बताती है। जैसे कि जी हमारे पास ब्लर शो रहा है सेल्स एंड सेल्स ग्राफ और रेवेन्यू, बिकॉज ये फ्री वर्जन में है। अगर हम पेड लेते हैं उसमें ये सब कुछ ब्लर शो नहीं होगा, आपको बिल्कुल वाज़ेह शो होगा। अब मैं बताती, आपको बताऊंगी क्रोम में कैसे ऐड कर सकते हैं। जैसे सबसे पहले नंबर पे हमारे पास थी SellerSprite Chrome Extension, हम टाइप करेंगे SellerSprite Chrome Extension. आपने हर एक्सटेंशन के नेम के आगे Chrome Extension लाजमी लिखना है। सर्च करेंगे हम, फर्स्ट लिंक पे क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे तो ऐड टू क्रोम का ऑप्शन आएगा, आपने ऐड टू क्रोम कर लेना है। जैसे कि मेरा पहले से ही ऐड है, आपने जस्ट ऐड टू क्रोम करना है और देन पिन कर लेना आपने, और आपके क्रोम में ऐड हो जाएगी एक्सटेंशन। सेकंड नंबर पे DS Amazon quick view Chrome extension, first link पे हमने क्लिक करना है इधर। देन हमारे पास ऑप्शन आएगा ऐड टू क्रोम, आपने ऐड टू क्रोम करके अपने क्रोम में ऐड कर लेनी है। जैसे मेरा पहले से ही ऐड है DS Amazon Quick View, ये वाले, ये देखिए आप देख सकते हैं। थर्ड नंबर पे हमारे पास थी count stock OS addon, OS addon Chrome extension. आपने हर एक्सटेंशन के आगे Chrome Extension लाजमी लिखना है। आपने फर्स्ट लिंक पे क्लिक किया और ऐड टू क्रोम पे क्लिक करके आपने इन एक्सटेंशन को अपने क्रोम में ऐड कर लेना है। ये मेरे पहले से ऐड है इसलिए आप रिमूव फ्रॉम क्रोम में आ रहा है। लास्ट एक्सटेंशन में आपको अकाउंट बनाना पड़ेगा, साइन अप करना पड़ेगा, वो आपको मैं न्यू टैब न्यू क्रोम में करके दिखा देती हूँ। जैसे कि हमारे पास है Scan Unlimited, सर्च करेंगे Scan Unlimited Chrome Extension, हमने सर्च किया, देखिए Scan Unlimited की एक्सटेंशन आ गई हमारे पास। लिंक पे क्लिक किया, ऐड टू क्रोम करेंगे।
ऐड एक्सटेंशन पे क्लिक करेंगे। बस कुछ सेकंड लगेंगे, आपके क्रोम में ये ऐड हो जाएगी। ये क्रोम में ऐड हो रही है एक्सटेंशन। जब तक ये ऐड होती है हम Helium 10 की एक्सटेंशन भी ऐड कर लेते हैं। Helium 10 Chrome extension type किया, फर्स्ट लिंक पे क्लिक करेंगे, ऐड टू क्रोम करेंगे, देन ऐड एक्सटेंशन का ऑप्शन आएगा, उस पर क्लिक करेंगे। जैसे कि हमारे पास ये न्यू क्रोम एक्सटेंशन ऐड हो चुकी हुई है और पिन भी मैंने कर ली है। जैसे ये देखिए मेरे पास, मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए Scan Unlimited एक्सटेंशन में हमारे पास पिन कर ली है मैंने और Helium 10 की एक्सटेंशन भी। अब हम इन पे अकाउंट कैसे क्रिएट करेंगे वो बताऊंगी मैं आपको। मैंने Scan Unlimited एक्सटेंशन पे क्लिक किया, इधर sign in and sign up का ऑप्शन आएगा। आपके पास ये अकाउंट साइन इन साइन अप नहीं है, सबसे पहले आपने साइन अप करना है। आपने इस एक्सटेंशन पे क्लिक किया, देन साइन अप पे क्लिक किया। इधर इंफॉर्मेशन आपसे मांगेगा, आपने इंफॉर्मेशन ऐड कर देनी है। जैसे कि मैं गूगल से ही ऐड कर रही हूँ, आप चाहें तो इंफॉर्मेशन दे के भी ऐड हो एक साइन अप कर सकते हैं, जैसे आपकी मर्जी। जैसे मैंने ही मैंने गूगल से साइन अप किया है, इस नेम से ऐड कर लेते हैं, इस आईडी से साइन अप कर लूँगी मैं। देखिए साइन अप हो रही है। आप जिसके Scan Unlimited एक्सटेंशन देखिए आपके जस्ट आपने साइन अप करना है इस एक्सटेंशन को और कुछ भी नहीं करना। सेकंड एक्सटेंशन थी हमारे पास Helium 10। ये देखिए हमारे पास Helium 10 की एक्सटेंशन पे क्लिक किया, हमारे पास अकाउंट नहीं है, अगर अकाउंट होगा तो लॉगिन करेंगे, अगर नहीं है तो हम साइन अप फॉर फ्री पे क्लिक करेंगे। इधर हम इसको भी साइन अप कर लेंगे, देन फ्री ऑफ कॉस्ट आप दोनों एक्सटेंशन को यूज कर सकते हैं। आपने अपना नेम एंटर किया, जैसे मेरे पास ईमेल, मैं अपनी ईमेल एंटर की, ऐसे ही आपने करनी है। देन एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड रखेंगे हम, चेक मार्क लगाएंगे, साइन अप हो जाएगी। कुछ सेकंड लगेंगे आपको साइन अप करने में। तब तक हम amazon पे क्लिक करते हैं और देखते हैं ये एक्सटेंशन वर्क कर रही है नहीं कर रही। Amazon डॉट कॉम सर्च किया हमने, ये देखिए, जैसे ही आपने साइन अप पे क्लिक किया, नेक्स्ट एक पेज ओपन होगा, उधर फाइव ऑप्शन शो होंगे। आपने जस्ट फिफ्थ ऑप्शन पे क्लिक करना है, I am not selling on Amazon, और देन नेक्स्ट पे क्लिक कर देना आपने, नॉट राइट नाउ, अभी आप फ्री में यूज़ करना चाहते हैं। देखिए हमारे पास Helium 10 का डैशबोर्ड आ जाएगा। अभी एक्सटेंशन को हम कैसे यूज़ करेंगे, जैसे कि मैंने amazon होल ओपन किया, इधर मैं कोड जिप कोड लगाऊंगी यूएसए का, अप्लाई करूंगी, कंटिन्यू कर दूंगी। जैसे कि हमारे पास यूएसए की वेबसाइट ओपन हो चुकी है amazon की। जैसे कोई भी आप, जैसे कि मैं प्लास्टिक बोतल सर्च करती हूँ, तो आप कोई भी प्रोडक्ट ओपन करेंगे और देखेंगे कि जो एक्सटेंशन वर्क कर रही है या नहीं कर रही। जैसे मैं यही कर लेती हूँ ओपन, कोई भी लिंक आप ओपन कर सकते हैं। ये एक सेलर है इसमें, मतलब कि जो हमारे पास पीएल का प्रोडक्ट है, हम कोई होलसेल प्रोडक्ट देखते हैं। ये देखिए इसमें सिक्स सेलर्स हैं, हम इसको इसको न्यू टैब में ओपन करते हैं। ओपन किया हमने और देखेंगे जो Scan Unlimited और Helium 10 की एक्सटेंशन वर्क कर रही है या नहीं कर रही। जैसे ये टाइटल है, इसके नीचे ब्रांड शो होता है, जैसे मैंने आपको पहले ही बताया था। ये देखिए ये ब्रांड है हमारे पास टाइटल के बिल्कुल नीचे। अदर अगर इधर इंटेरोगेशन साइन आता है ग्रीन कलर का, इसका मतलब है ये ब्रांड लीगल है और हम इस ब्रांड का काम कर सकते हैं। और अगर हमारे पास इधर येलो कलर का एक्सक्लेमेटरी मार्क होता है, शो होता है, इसका मतलब ये ब्रांड ठीक नहीं है, हम इस ब्रांड का काम नहीं कर सकते। जस्ट लोडिंग हो रही है। ये देखिए इंटेरोगेशन का साइन शो हो गया ब्रांड के आगे, इसका मतलब ये ब्रांड लीगल है, हम इस ब्रांड का काम कर सकते हैं। ये हमारे पास Scan Unlimited की एक्सटेंशन वर्क करना स्टार्ट होगी। नेक्स्ट हमारे पास फिफ्थ नंबर पे थी Helium 10 की एक्सटेंशन, अब उसको देखेंगे। ये देखिए एक्सरे amazon प्रोडक्ट रिसर्च पे क्लिक करेंगे, इसका मतलब हमारे पास Helium 10 की एक्सटेंशन भी वर्क कर रही है। जैसे कि मैंने पहले ही बताया, ये ब्लर इसलिए क्योंकि ये फ्री वर्जन में है, अगर आप पेड वर्जन में लेते हैं तो ये हमारे पास सेल्स एंड सेल्स ग्राफ भी शो होंगे प्रॉपर तरीके से। If anyone have any questions related to this video, then you can type in the comment section. Thanks for watching my video. Allah Hafiz.